Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, मैं जो जो भी आप लोगों को STATE BANK OF INDIA के ऊपर वीकली टारगेट्स दिया था वो बहुत सक्सेसफुली अचीव हो गए दोस्तों। और इसके अंदर शॉर्ट टर्म के लिए 210 का टारगेट आने वाला है। आप रुकिए, 210 के लिए रुकिए। अब इसके अंदर जो भी फिर से री एंट्री करना चाहते हैं वीकली टारगेट के लिए, मैं आज वो फिर से नए एंट्री एंड एग्जिट लेवल्स बता दूंगा। शॉर्ट टर्म का टारगेट वही है दोस्तों मेरा, 190 के बाद 210, 190 अचीव हो गया है, अब 210 अचीव होने के लिए है दोस्तों। बस आप इसके अंदर पेशेंस रख के चलिए। एक बार 210 अचीव हो गया तो स्टॉक फिर से रिवर्सल लेगा, फिर से रिवर्सल लेने के बाद 220 टच करेगा, 220 के बाद डायरेक्ट लेवल 213 है दोस्तों, डायरेक्ट लेवल 240 आएगा, उसके बाद 270, 330 तक इसके अंदर टारगेट्स बन रहे हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाई करें तो अभी का पोजीशन भी बहुत अच्छा है लॉन्ग टर्म के लिए बाई करने के लिए, अभी भी आप बाई कर सकते हैं दोस्तों, बेझिझके बेफिक्र आप बाई कर लीजिए। अब देखिए इसके अंदर जो भी मूवमेंट बन रहा है वो मूवमेंट वीकली टारगेट्स के लिए रिवर्सल है दोस्तों। शॉर्ट टर्म के लिए भी समझिए रिवर्सल ही होगा, क्योंकि देखिए जो भी इसके अंदर बायर्स को कैच कर रहा था प्रॉफिट बुकिंग होना स्टार्ट हो गया है। वो आप लोगों को मैं चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा कि कैसे एसबीआई के अंदर प्रॉफिट बुकिंग हो रही है आरएसआई के अंदर। अब देखिए मेरे पिछले वीडियो में आप लोगों को मैंने टारगेट दिए थे इंट्राडे करने के लिए, वीडियो के आखिरी में वो टारगेट पे भी आपने काम किया हो तो आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हैं, मेरे इस वीडियो लिए वीडियो के लिए भी आप नए हैं, तो दोस्तों प्रूफ के तौर पे पेपर वर्क करके देख लीजिए। मेरे पिछले वीडियो में जो भी टारगेट्स मैंने आप लोगों को बताए हैं, सच्ची में उसके दूसरे दिन वो वाले टारगेट्स अचीव हुए नहीं हुए आप लोगों को पता चल जाएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप लोगों को मैं कभी भी एक ही चीज़ बताते आता हूँ, वो शायद STATE BANK OF INDIA हो, बंधन बैंक हो, इंडसइंड बैंक हो, कोई सा भी बैंक हो दोस्तों, कभी भी एक बार टारगेट्स अचीव हो जाते हैं तो एग्जिट हो जाना चाहिए, चाहे वो वीकली हो, शॉर्ट टर्म हो, चाहे वो लॉन्ग टर्म भी टारगेट्स हो। अगर आप एसबीआई ही नहीं कोशिश स्टॉक के ऊपर भी आप ट्रेड कर रहे हैं, आप पर्टिकुलर टारगेट पे यानी पर्टिकुलर प्राइस पे आप लोगों ने टारगेट लगाया है तो टारगेट के पास एग्जिट होने की कोशिश करिए, क्योंकि कभी भी कौन सा भी स्टॉक दोस्तों टारगेट अचीव होने के बाद रिवर्सल लेने की कोशिश करता है, वैसे ही STATE BANK OF INDIA भी। अब देखिए कल के दिन देखिए मैंने जो भी वीकली टारगेट्स दिए थे आपको 192 के पास एंट्री करा के 4 रुपीज़ का वीकली टारगेट दिया था, वो पिछले दिन से भी 3 दिन के अंदर अचीव हो गया है दोस्तों। फ्राइडे के दिन भी अचीव नहीं हुआ था, कल मंडे आज ट्यूसडे के दिन अचीव हुआ है दोस्तों। थ्री डेज के अंदर 196 था दोस्तों, मैंने आपको एंट्री करा दिया था 192 लेवल पे एक बार, 190 लेवल पे एक बार। अब देखिए वीकली टारगेट्स अचीव हो चुके हैं, अब आप एग्जिट हो जाइए क्योंकि स्टॉक के अंदर रिवर्सल आने वाला है। वो कैसे आने वाला है चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा। आज का दिन है इलेवेंथ अगस्त 2020, डे है ट्यूसडे। Sbi Bank का क्लोजिंग प्राइस है दोस्तों 195.05 पैसा। आज इसका डे है, है 196.80 पैसा एंड डे लो है 193.75 पैसा। देखिए मैं आप लोगों को कभी भी एक छोटी सी बात बताता हूँ, कौन सा भी स्टॉक 190 के लेवल के ऊपर से लेके 210 के लेवल के बीच में ट्रेड करता है तो हम लोगों को मैक्सिमम से मैक्सिमम फोर रुपीज़ से लेके सेवन रुपीज़ के हिसाब का प्राइस एक्शन बताएगा, पर वो प्राइस एक्शन इसमें देखने को नहीं मिल रहा है। वो क्यों, वो भी आगे चल के हम लोग देख लेंगे। तो चलिए दोस्तों बढ़ जाते हैं चार्ट के ऊपर। दोस्तों Sbi Bank के अंदर ज़्यादा से ज़्यादातर लोग कंफ्यूजन में आ गए हैं कि क्या ये रिवर्सल जाएगा, इसके अंदर हम लोगों का सही एंट्री पॉइंट क्या होगा, सही एग्जिट पॉइंट क्या होगा, क्योंकि दोस्तों आगे चल के इसके अंदर रिवर्सल आने वाला है। ये हम लोगों का आरएसआई का बॉटम लेवल बिलो 40 से लेके 30 के टाइम फ्रेम टाइम फ्रेम के बीच में ये हिट होने वाला है दोस्तों। आगे के वीडियो में जो भी मैं अपलोड करूंगा इसके बारे में बात करूंगा, अगर ये हिट हो गया तो, मगर इसके अंदर हिट होने के चांसेस ज़्यादा है। वो कैसे, वो आप लोगों को मैं अभी ही बताता हूँ, विथ प्रूफ के साथ बताता हूँ दोस्तों। आप लोगों को भी समझ में आ जाएगा कि कैसे ये हम लोगों को टाइम फ्रेम टच करके दिखाएगा आरएसआई का बिलो 40 टू 30। देखिए जो भी इसके अंदर गैप अप ओपनिंग हुई थी मार्केट के अंदर फिफ्थ अगस्त के दिन, उसके बाद उसको दूसरे दिन या तीसरे दिन रिकवर करना चाहिए था, पर वही दिन रिकवर करते हुए चल रहा है। उसके बाद जो भी इसने गैप अप ओपनिंग की है टेंथ अगस्त के दिन, उसको वो दिन भी क्लोज नहीं करा, उसके दूसरे दिन भी क्लोज नहीं करा है। पर जो आज के दिन सुबह के टाइम जो गैप अप में मार्केट ओपन होते वक्त जो स्टॉक भी ओपन हुआ था दोस्तों, उसको ये, ये आज के दिन ही पूरा का पूरा क्लोज कर चुका है। अब देखिए ये वाला जो किसने गैप अप ओपनिंग की थी इसको तो डेफिनेटली क्लोज करने की कोशिश करेगा, यानी स्टॉक बिलो से बिलो जा सकता है दोस्तों 191 190 के पास। अगर आपको वीकली टारगेट्स में इसके अंदर एंट्री होना है तो यही बेस्ट लेवल है इसके अंदर एंट्री करने के लिए, वरना आप देखिए मैं आपको अभी भी बता दूंगा सिंपल वे डबल प्रॉफिट कमाने का, आप 195 के पास भी एंट्री करके स्टॉक नीचे जाता हुआ देखिए पाँच रुपये के हिसाब से भी 190 पे भी आप एवरेज करेंगे तो आपका बिलो एवरेज 192.25 पैसा बन जाएगा। और स्टॉक नीचे जाते हुए आपने 185 के ऊपर भी बाइंग करा है तो आपका बिलो एवरेज बन जाएगा 190, एग्जैक्ट 190 बन जाएगा दोस्तों। अगर 190 के ऊपर भी जाता हुआ दिखा, अगर आप 195 के पास भी जो आपने पहली बार बाइंग की थी उधर भी एग्जिट करे, करने की कोशिश करेंगे तो आपको डबल प्रॉफिट ही होगा वीकली टारगेट्स के अंदर। इसीलिए बोल रहा हूँ अभी भी आपके पास जो कैपिटल बैकअप के लिए ज़्यादा है तो अभी भी आप इसके अंदर लेके चल सकते हैं बाइंग का अब इसके अंदर देख लीजिए, अब देखिए आपने बाइंग कर लिया है, स्टॉक रिवर्सल लेना है तो भी आप फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज करिए। अब मैं आप लोगों को एक इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ Sbi Bank के ऊपर, वो यही है कि दोस्तों इसके अंदर जो एवरेज लेवल पे चलते ही इसके अंदर जो भी बायर्स कैच हो रहे थे ये बार बार प्रॉफिट बुकिंग करके एग्जिट होने की कोशिश कर रहे हैं, जो ऊपर लेवल जाता हुआ दिखा। मैं भी आप लोगों के साथ यही करवाया हूँ पिछले तीन चार हफ्तों से, लगातार एक महीने से आप लोगों को मैंने वीकली टारगेट बताते आए हैं, वो पूरे के पूरे सक्सेसफुल हो चुके हैं दोस्तों। अब ये जो भी आपको टारगेट्स बता रहा हूँ वो भी सक्सेसफुल होंगे। बस आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको पता ही है, पेशेंस रखना होगा। अब देखिए आप चाहते हैं तो अभी भी पेपर वर्क कर सकते हैं। जो कैप अप में ओपनिंग किया है 190 लेवल के ऊपर, यानी 191 के नज़दीक और 192 के नज़दीक, तो स्टॉक जाके ही दिखाएगा, उसके बाद ही हम लोगों का एंट्री होगा, वरना इसके अंदर हम लोगों का एंट्री नहीं होगा दोस्तों। फिर से ये एवरेज लेवल पे जाएगा, वरना ये बॉटम लेवल टच करके ही छोड़ेगा अगर ये स्टॉक नीचे आता हुआ दिखा तो।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। और एक इंपॉर्टेंट नोट है दोस्तों, स्टॉक मार्केट के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस होते ही रहता है, उसे हम लोगों को लेके चलना होगा।
दोस्तों मेरा टारगेट्स है ये ट्वेल्थ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वेडनेसडे के लिए, यानी कल के लिए। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बना, सेलिंग का पोजीशन बना, आप मेरे टारगेट्स लेके चल सकते हैं। अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हो, मेरे टारगेट्स के लिए भी नए हो, तो बस आप पेपर वर्क करिए दोस्तों। कल के दिन पोजीशन पकड़ के आपको पेपर वर्क में ही समझ में आ जाएगा कि स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, समझ में आ जाएगा दोस्तों।